नमस्कार मैं हूँ सुमय अंसारी और आप देख रहे हैं यूद कॉर्णर खबर आ रही है प्रियागराज से योगी और प्रियागराज SSP के दावों की खुल गई पोल सरा इनायत थाने में पत्रकार पर हुई उत्पीरन के जाँच में कैसे हुआ खेल अजय विश्वकर्मा की पत्नी सरिता विश्वकर्मा के द्वारा शिकायत किये गए पत्र पर मुख्यमत्री के द्वारा प्रेशित पत्र पर समस्त धाराओं में मुकदमा दर्ज नहीं किया गया और आरोपी इंस्पेक्टर को ही विवेशना सौब दी गई थाना अध्यक्ष संजय कुमार, दिवेदी और दोनों SI आकाश राय और कौशलेंद रदूबे के द्वारा लाठी डंडेव बेल्ट से बेरहमी से मारे जाने के साक्षों को भी नजर अंदास कर दिया गया बार-बार मामले की जाच की आख्या उसी थाने से मांगी जाती है जिस थाने के थाना अध्यक्ष और SI मामले में आरोपी है मामले के प्रत्यक्ष दर्शी पत्रकारों और अन्य लोगों के द्वारा कोई बयान भी नहीं लिया जाता है जाच रिपोर्ट में मेडिकल का भी कोई जिक्र नहीं किया गया है सबसे बड़ी लापरवाही तो तब दिखाई देती है जब जाच रिपोर्ट में विज्वल विडियो, कॉल डीटेल और अन्य साक्षियों का कहीं कोई जिक्र नहीं होता है पीड़तों के द्वारा बार बार ये कहा जाता है कि थाना परिसर में लगे हुए CCTV क्यामरे की फुटेज को निकाला जाए परंतु ये किसी भी बजाच अधिकारी के द्वारा नहीं किया जाता है यदि किया जाता तो सच्चाई सामने आती और पत्रकारों पुलीस कर्मियों के थाने में आवागमन का पता भी चलता ये सोचने का विशे है कि जिस तरह उत्तर प्रदेश में महिला सुरक्षा की बात की जाती है और सभी नेता महिलाओं की सुरक्षा के लिए मंच पर बड़े बड़े भाशर देते हैं उसी उत्तर प्रदेश का डिप टी सी एम एक आट मा की गरववती के थाने में पीटे जाने पर नेतागिरी करने का निंदनीय बयान देते हो और अधिकारियों का कृत्य लीपा पोती वाला वहाँ पर कानून वैवस्था की स्थिती का अंदाजा लगाया जा सकता है आज भी सराय नायत थाने में पीड़ पत्रकारों को और उस समय आठ मा की गरववती महिला को न्याय नहीं मिल पाया है इस तरह की घटना उत्तर प्रदेश के प्रशासन उत्तर प्रदेश के कानून वैवस्था वराज नीती के साथ साथ पूरे तंतर पर बढ़ा प्रशन चिन तुखड़ा करती है पीड़े अ महाई है तो अपना पर्चे अपना पर्चे गुड़ मेंड़ना कि वाइप है आज की खबर में बस इतना ही ऐसी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें यूथ कॉर्णर के साथ